Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज हम लोग UP BSc nursing और AIIMS BScnursing का एक ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक देखेंगे जिससे हर बार क्वेश्चन दो या तीन ज़रूर पूछे जाते हैं। तो ये आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है और इस एक वीडियो के माध्यम से इसके सारे टॉपिक आपके कवर हो जाएंगे। जैसे नेशनल पार्क हो गया, बर्ड सेंचुरी हो गया, tiger reserve, Ramsar sites, biosphere reserve of India. तो इनके क्वेश्चन आपको nursing aptitude में भी देखने को मिल जाएगा। बायो में, बायो में इसके चैप्टर भी आपको मिल जाते हैं। उसके बाद जीके में, जीके में भी आपको इसके क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो nursing aptitude केवल ABVMU में पूछा जाता है, जबकि बायो और जीके ये आपके, अ, उत्तर प्रदेश में भी और एम्स में भी दोनों में पूछे जाते हैं। तो ये टॉपिक आपका उत्तर प्रदेश के लिए और एम्स के लिए दोनों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उत्तर प्रदेश के लिए विशेष। तो देखिए आज हम लोग सारा टॉपिक कवर करेंगे इसके बारे में। तो देखिए सबसे पहले कुछ इसमें दिया गया है तो उसको हम पढ़ लेते हैं। देखिए दिया गया है जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान। जैसे पूछा जा सकता है क्वेश्चन कि भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, तो आप लोग बता सकते हैं। जिम कॉर्बेट भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान है जो सन 1936 में उत्तराखंड में स्थापित हुआ। कहाँ पर लोकेटेड है? उत्तराखंड में। भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान 1936 में उत्तराखंड में स्थापित हुआ। पहले इसका नाम हैली नेशनल पार्क था, हैली नेशनल पार्क था। सन उन्नीस सौ सत्तावन में महान प्रकृतिवादी स्वर्गीय जिम कॉर्बेट की याद में, जिम कॉर्बेट की याद में इसका नाम बदल दिया गया और इस रिजर्व में मतलब कॉर्बेट, अम, राष्ट्रीय उद्यान में बहने वाली प्रमुख नदी रामगंगा और सोना नदी हैं। तो देखिए यहाँ से आपके काफ़ी क्वेश्चन जो है कवर होते हैं। जैसे पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है भारत का? Jim Corbett. कब ये बना? 1936 में उत्तराखंड में स्थापित हुआ। पहले इसका नाम हैली नेशनल पार्क था, उन्नीस सौ सत्तावन में बदलकर जिम कॉर्बेट कर दिया गया। तो देखिए इस तरह के क्वेश्चन आपको मिलेंगे। अभी हम लोग एमसीक्यू भी देखेंगे, वन लाइनर भी देखेंगे, तो पहले ये देख लेते हैं कुछ। उसके बाद अगला देखिए, अगला क्या बोला जा रहा है, भारत में सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में कुल बारह हैं। तो ये भी पूछा जा सकता है कि भारत में सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ हैं, तो मध्य प्रदेश में है, उनकी संख्या बारह है, जिसमें से छः को जो है टाइगर रिजर्व घोषित कर दिया गया है। मध्य प्रदेश में बारह राष्ट्रीय उद्यान हैं, जिसमें से छः को टाइगर रिजर्व घोषित कर दिया गया है। उसके बाद अगला देखिए, अगला क्या दिया गया है, देखिए अगला है कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में नौ टाइगर, नौ राष्ट्रीय उद्यान और छियानवे वन्यजीव अभ्यारण्य हैं। देखिए अंडमान और निकोबार में नौ राष्ट्रीय उद्यान और छियानवे वन्यजीव अभ्यारण्य, छियानवे मतलब सर्व, सर्वाधिक है। उसके बाद देखिए ये राष्ट्रीय उद्यान सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में है और वन्य जीव अभ्यारण्य सबसे ज़्यादा कहाँ है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में। उसके बाद अगला देखिए, भारत में कुल 106 राष्ट्रीय उद्यान, ये अब जैसे इनकी संख्या पूछी जाती है, 106 राष्ट्रीय उद्यान मतलब National park, 106 National park है। भारत के पंजाब में एक भी राष्ट्रीय उद्यान नहीं है, भारत के पंजाब में एक भी राष्ट्रीय उद्यान नहीं है। जबकि भारत में वन्यजीव अभ्यारण्य वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की कुल संख्या 565 है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की कुल संख्या 565 है। 18 जैव आरक्षित क्षेत्र जिसको बायोस्फीयर रिजर्व कहते हैं और चौवन जो है ये टाइगर रिजर्व हैं भारत में। उसके बाद अगला देखिए, भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान, ये भी पूछा जा सकता है क्वेश्चन, भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान हेमिस राष्ट्रीय उद्यान लद्दाख में है। हेमिस राष्ट्रीय उद्यान लद्दाख में है। किसके लिए फेमस है? हिम तेंदुओं के लिए ये विश्वविख्यात है। उसके बाद नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व आंध्र प्रदेश का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य है। आंध्र प्रदेश में लोकेटेड है, भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य है। नागार्जुन सागर श्रीशैलम tiger reserve आंध्र प्रदेश में लोकेटेड है, भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य है। उसके बाद अगला टॉपिक देखिए, सबसे छोटा tiger reserve Bor tiger reserve है, बोर टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र में है। उसके बाद दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उत्तर प्रदेश नेपाल के साथ अंतर अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है। यदि क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि कौन सा उद्यान है जो इंटरनेशनल बॉर्डर शेयर करता है तो वो होगा दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। 1977 में इसे राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया था। अब आगे देखिए और कुछ टॉपिक हैं, जैसे यूनेस्को, यूनेस्को विश्व धरोहर सूची में शामिल मानस अभ्यारण्य असम में है। मानस अभ्यारण्य असम में काफ़ी फेमस है। मानस अभ्यारण्य राष्ट्रीय उद्यान देश का चर्चित टाइगर और एलिफेंट रिजर्व भी है। इसका नाम मानस उद्यान के पश्चिम से बहने वाली मानस नदी के नाम से पड़ा है। यहाँ एक सींग वाले गैंडे के अतिरिक्त यहाँ कई अन्य दुर्लभ जीव जंतु भी पाए जाते हैं। तो आप लोग इसी तरह देख लीजिए, मानस राष्ट्रीय उद्यान असम यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल है। उसके बाद किस लिए फेमस है? टाइगर के लिए और एलिफेंट के लिए। अगला टॉपिक देखिए क्या है, भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान साउथ बेंटन है, Iceland island, South Button island national park Andaman और निकोबार में स्थित है। उसके बाद देखिए इसका मैं आप लोगों को पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दूंगा, इसका मैं आप लोगों को पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दूंगा। मैं लास्ट में बता रहा हूं कि आपको पीडीएफ कैसे मिलेगा। उसके बाद देखिए उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिले में स्थित रानीपुर टाइगर रिजर्व को देश का तिरपनवां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया और हाल ही में राजस्थान के धौलपुर करौली को देश का चौवनवां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। तो ये देखिए कुछ क्या थे इनके कुछ थ्योरी हम लोगों ने देख ली है, अब हम लोग देखेंगे इनके टॉपिक वाइज किस प्रदेश में कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं, तो हर चीज़ें हम लोग सीरियल वाइज देखेंगे, तो स्किप आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। तो देखिए, भारत के प्रमुख वन्यजीव अभ्यारण्य एवं राष्ट्रीय उद्यान की सूची, तो जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा मैं उसमें डबल टिक करता चलूँगा। तो देखिए, जिम कॉर्बेट, जिम कॉर्बेट ये देश का प्रथम है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये काफ़ी पूछा भी जाता है, उत्तराखंड में लोकेटेड है। उसके बाद राजाजी राष्ट्रीय उद्यान भी उत्तराखंड में लोकेटेड है, तो ये उत्तराखंड में दो है, तो आप लोग इसको विशेष देख लीजिएगा, उत्तराखंड में जिम कॉर्बेट, राजाजी। उसके बाद अगला देखिए, अगला है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की बात करें, उत्तर प्रदेश में भी दो लोकेटेड है, उत्तर प्रदेश में भी दो लोकेटेड है, इसको आप देख लीजिएगा, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान और चंद्रप्रभा। तो दुधवा काफ़ी पूछा जाता है, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान जो अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर शेयर करता है नेपाल के साथ, तो इसके प्रमुख वन्य जीव कौन-कौन से हैं ये भी आप लोग देख सकते हैं। उत्तर प्रदेश में दो है, दुधवा और चंद्रप्रभा। उसके बाद देखिए अगला, अगला कहाँ है, गुजरात। गुजरात में भी दो है। आप लोग इसी तरह देखते चलिए सीरियल वाइज, तो आप लोगों को दिक्कत नहीं होगी। गुजरात में नल सरोवर, उसके बाद गिर, तो नल सरोवर उतना नहीं पूछा जाता है, लेकिन गिर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में है, शेर के लिए काफ़ी फेमस है गिर राष्ट्रीय उद्यान। अगला देखिए, अगला है कर्नाटक में। देखिए कर्नाटक में जो है चार राष्ट्र, चार राष्ट्रीय उद्यान आपको देखने को मिल जाएंगे कर्नाटक में। कर्नाटक में चार देखने को मिल जाएंगे, जो कि सोमेश्वर है, बांदीपुर है, तुंगभद्रा है और भद्रा है। यहाँ पर बांदीपुर काफ़ी फेम, काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो ये सभी चारों कर्नाटक में सिचुएटेड हैं और इनके वन्य जीव भी ये आपको दिए गए हैं। जैसे बांदीपुर का आप लोग देख सकते हैं कि हाथी, चीता, तेंदुआ, हिरन, चीतल, सांभर, ये इनके प्रमुख वन्यजीव प्राणी हैं। ये रहा कर्नाटक का। कर्नाटक में चार आप लोग देख लीजिए, तुंग तुंगभद्रा, भद्रा, बांदीपुर, सोमेश्वर, ये चार कर्नाटक में आपको देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद अगला देखिए, आंध्र प्रदेश की बात करें तो आंध्र प्रदेश में आपको दो राष्ट्रीय उद्यान देखने को मिल जाएंगे, एक कावला राष्ट्रीय उद्यान, एक पाखल। कावला और पाखल ये दोनों कहाँ पर लोकेटेड हैं, आंध्र प्रदेश में। तो इसमें से दोनों देखिए उतना पूछा नहीं जाता, फिर भी देख लीजिएगा, कावला वन्यजीव अभ्यारण्य और पाखल वन्यजीव अभ्यारण्य ये आंध्र प्रदेश में लोकेटेड हैं। उसके बाद अब असम, असम में देखिए ये दोनों काफ़ी पूछे जाते हैं क्योंकि ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट हैं। असम का काजीरंगा और मानस। काजीरंगा एक सींग वाले गैंडे के लिए काफ़ी फेमस है। काजीरंगा बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप, आप लोग जरूर देख लीजिएगा। काजीरंगा, काजीरंगा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद मानस भी बहुत इंपॉर्टेंट है। काजीरंगा एक सींग वाले गैंडे के लिए फेमस है, जंगली सुअर, भैंसा, चीता।
जबकि मानस हाथी, चीता, भालू, एक सींग वाले गैंडे के लिए ये भी फेमस है। तो असम के ये दोनों पार्क काफ़ी फेमस हैं। उसके बाद अगला देखिए, अगला महाराष्ट्र का है। महाराष्ट्र में कितने लोकेटेड हैं तो आप लोग देख सकते हैं। तानसा कौन सा है? तानसा, तानसा आप लोग देखिए तानसा है, एक मिनट, तानसा, तानसा है। उसके बाद बोरीबिली है, तानसा बोरीबिली, तानसा बोरीबिली, ये दो महाराष्ट्र में लोकेटेड हैं। उसके बाद राजस्थान की बात करें, राजस्थान में देखिए कौन कौन से हैं। राजस्थान में आपको कुंभलगढ़, उसके बाद घाना विहार, रणथंभौर, घाना पक्षी विहार, रणथंभौर, ये सब राजस्थान में देखने को मिल जाएंगे। कुंभलगढ़, घाना पक्षी विहार, रणथंभौर अभ्यारण्य, ये सब राजस्थान में आपको देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद आगे देखिए, आगे हम बात करते हैं पंजाब में। पंजाब में देखिए वो अभ्यारण्य है ये, वो राष्ट्रीय उद्यान, जैसे अभी हम लोगों ने ऊपर टॉपिक पढ़ा था कि पंजाब में कोई भी राष्ट्रीय उद्यान नहीं है, हम यहाँ पर अभ्यारण्य की बात कर रहे हैं। पंजाब में एक अभ्यारण्य है जिसको अबोहर अभ्यारण्य कहते हैं। यहाँ पर जंगली सुअर, हिरन, नीलगाय, काला हंस और कबूतर फेमस है। पंजाब में अबोहर अभ्यारण्य है। उसके बाद देखिए झार, अगला हमारा झारखंड में है। झारखंड में कौन कौन से हैं तो आप लोग देख सकते हैं दलमा वन्य जीव अभ्यारण्य, हजारीबाग वन्य जीव अभ्यारण्य, उसके बाद पलामू अभ्यारण्य, ये आपको झारखंड में देखने को मिल जाएगा। दलमा वन्य जीव, हजारीबाग और पलामू, ये आपको झारखंड में देखने को मिल जाएगा। आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं अगर लेना चाहें। उसके बाद देखिए उड़ीसा की बात करें, उड़ीसा का ये देखिए काफ़ी फेमस है। उड़ीसा का चिल्का जो है अभ्यारण्य काफ़ी फेमस है, ये आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा, नोट भी कर लीजिएगा। उड़ीसा का चिल्का अभ्यारण्य काफ़ी फेमस है, जबकि सिमलीपाल भी कभी-कभी पूछा जाता है, सिमलीपाल। उसके बाद देखिए अगला, अगला तमिलनाडु का हम देखेंगे। तमिलनाडु में भी जो है तीन वन्यजीव अभ्यारण्य लोकेटेड हैं, मुदुमलाई अभ्यारण्य, वेदांतगल, उसके बाद इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी काफ़ी पूछा जाता है, तमिलनाडु में लोकेटेड है। ये तीनों तमिलनाडु में लोकेटेड हैं। देखिए मैं आपको एक एक प्रदेश का दिखाता चल रहा हूँ, इससे आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। मुदुमलाई, वेदांतगल, उसके बाद इंदिरा गांधी, ये आपके तमिलनाडु में देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद आपको मिजोरम, मिजोरम में डाम्फा अभ्यारण्य, डाम्फा अभ्यारण्य आपको मिजोरम में देखने को मिल जाएगा, जो, जो कि कोबरा, चीता, बिल्ली और फीजेंट के लिए फेमस है। उसके बाद आगे देखिए, आगे हम बात करते हैं मध्य प्रदेश की। मध्य प्रदेश में ये देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो आप लोग पूरा नोट कर लीजिएगा। मध्य प्रदेश में पेंच, देखिए मध्य प्रदेश में आपको चार देखने को मिल जाएंगे। मध्य प्रदेश में पेंच राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ राष्ट्रीय राष्ट्रीय उद्यान, उसके बाद पंचमढ़ी अभ्यारण्य।
पेंच राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, उसके बाद पंचमढ़ी अभ्यारण्य, ये सभी मध्य प्रदेश में हैं और ये सभी समझ लीजिए बाघ और चीते के लिए काफ़ी फेमस हैं। तो चाहे जिसमें आप देख लीजिए पंचमढ़ी में बाघ फेमस है, बांधवगढ़ में बाघ फेमस है, कान्हा में बाघ फेमस है, जबकि पेंच में चीता फेमस है। तो कोनो नेशनल पार्क यहाँ यहीं मध्य प्रदेश में लोकेटेड है। अभी उसकी भी चर्चा नीचे की जा रही है, जहाँ पर जो है ये चीते लाए गए थे। तो मध्य प्रदेश में पहले आप चार देख लीजिए, पेंच, कान्हा, बांधवगढ़, पंचमढ़ी, ये मध्य प्रदेश में है। उसके बाद अगला हम केरल में देखते हैं। केरल में देखिए, केरल में पेरियार काफ़ी फेमस है। उसके बाद पराम्बिकुलम, केरल, केरल में पेरियार अभ्यारण्य और पराम्बिकुलम अभ्यारण्य ये केरल में लोकेटेड है। केरल में दो है, पेरियार और पराम्बिकुलम। उसके बाद जम्मू कश्मीर में देखिए, जम्मू कश्मीर में आपको दे, दो देखने को मिल जाएंगे, दाचीगाम, उसके बाद किश्तवाड़। दाचीगाम और किश्तवाड़ ये दो आपको जम्मू जम्मू कश्मीर में देखने को मिल जाएंगे राष्ट्रीय उद्यान। दाचीगाम, उसके बाद किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान, ये आपको जम्मू जम्मू कश्मीर में देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आगे देखिए कर्नाटक। कर्नाटक का एक है, ये आप लोग याद कर लीजिएगा, राजीव गांधी अभ्यारण्य, जिसको नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान भी कहा जाता है, तो इसका अलग नाम भी नीचे दिया गया है। ये कर्नाटक में लोकेटेड है। चीता, हाथी, तेंदुआ, सांभर, भालू, चकोर, तीतर, इन सभी जीव के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है, तो आप लोग देख लीजिएगा राजीव गांधी अभ्यारण्य कर्नाटक। उसके बाद देखिए अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो पखोई वन्य जीव अभ्यारण्य, ये अरुणाचल प्रदेश जो प्रदेश है ये चीन के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है, चीन के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है। और चीन के साथ जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है उसके जो सीमा है उसको मैकमोहन लाइन भी कहते हैं। तो पखोई वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में है। पखोई वन्य जीव अभ्यारण्य अरुणाचल प्रदेश। उसके बाद देखिए अब हम हरियाणा की बात करते हैं। हरियाणा, हरियाणा में देखिए एक है सुल्तानपुर झील अभ्यारण्य। सुल्तानपुर झील अभ्यारण्य हरियाणा में लोकेटेड है, विभिन्न जल पक्षियों के लिए फेमस है। तो एक है केवल हरियाणा में एक है जो है सुल्तानपुर झील अभ्यारण्य हरियाणा, विभिन्न जल पक्षियों के लिए। ये सुल्तानपुर हरियाणा का सुल्तानपुर है, यूपी का सुल्तानपुर नहीं। उसके बाद अगला देखिए, अगला है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में आपको रोहिला राष्ट्रीय उद्यान देखने को मिल जाएगा, हिमाचल प्रदेश रोहिला राष्ट्रीय उद्यान। उसके बाद देखिए गोवा। गोवा में बात करें तो भगवान महावीर उद्यान गोवा, ये काफ़ी पूछा जाता है, भगवान महावीर उद्यान गोवा, हिरन, चूहा, शाही, सांभर, इन सभी के लिए फेमस है। उसके बाद मेघालय। मेघालय में नोंगर वाइलेम, नोंगर वाइलेम मेघालय, नोंगर वाइलेम अभ्यारण्य मेघालय। तो यहाँ पर हाथी, चीता, बाघ, हिरन, ये सभी आपको जानवर देखने को मिल जाएंगे, नोंगर वाइलेम अभ्यारण्य मेघालय। उसके बाद अगला देखिए मणिपुर में।
मणिपुर का एकमात्र तैरता ये राष्ट्रीय उद्यान है केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान। ये काफ़ी पूछा जाता है क्वेश्चन, आपको समझ लीजिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप लोग रट लीजिए। केबुल लामजाओ ये मणिपुर में है, एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है, एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान मणिपुर, जिसके प्रमुख जंतु हैं हिरन, जंगली बकरी, विभिन्न जल पक्षी, ये इनके प्रमुख प्रमुख जीव हैं। केबुल लामजाओ मणिपुर, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग इसको ज़रूर देख लीजिएगा। अब देखिए अगला बिहार में, बिहार में है कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य, बिहार, बिहार में कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य। उसके बाद असम में देखिए, असम में और एक है Orang tiger reserve, Orang tiger reserve Assam, Orang tiger reserve Assam, ये बाघ के लिए है क्योंकि आप लोग देख ही रहे हैं कि tiger reserve है। उसके बाद देखिए अगला दिबांग, दिबांग वन्यजीव अभ्यारण्य, दिबांग वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ का है? अरुणाचल प्रदेश का है। दिबांग वन्यजीव अभ्यारण्य अरुणाचल प्रदेश बाघ के लिए है। उसके बाद सुंदरवन, सुंदरवन ये काफ़ी, ये भी काफ़ी पूछा जाता है। सुंदरवन डेल्टा, सुंदरवन ये कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल। बाघ, चीता, हिरन, मगरमच्छ, सुंदरवन पश्चिम बंगाल और इनके प्रमुख प्राणी। तो अब देखिए हमारा अगला टॉपिक का क्या है। अगला टॉपिक हमारा है भारत के राष्ट्रीय उद्यानों की सूची। तो देखिए राष्ट्रीय उद्यान के कब स्थापित हुआ, इनका क्षेत्रफल क्या है, तो हम सब चीज़ें इस एक वीडियो में कवर करेंगे। तो देखिए जैसे मैंने कहा था कि देखिए सबसे पहले मध्य मध्य प्रदेश का हम लोग देखते हैं। मध्य प्रदेश में इनकी संख्या काफ़ी है, तो आप लोग देखिए एकदम सब चीज़ सुव्यवस्थित तरीके से आपको दिखाई जा रही है। देखिए भारत के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान एवं उनकी सूची। तो देखिए सबसे पहले मध्य प्रदेश जिले के, मध्य प्रदेश प्रदेश के दिए गए हैं, स्टेट के दिए गए हैं। तो देखिए क्या है, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान कब बना? 1955 में, मध्य प्रदेश। माधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश, बांधवगढ़ राष्ट्रीय, माधव राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश, फासिल राष्ट्रीय, फासिल जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश, पेंच राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश। उसके बाद और देखिए आगे पेंच राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश। उसके बाद देखिए वन विहार राष्ट्रीय उद्यान, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, संजय राष्ट्रीय उद्यान, ओंकेश्वर राष्ट्रीय उद्यान, ये सभी कहाँ पर लोकेटेड हैं? ये सभी मध्य प्रदेश में लोकेटेड हैं। उसके बाद देखिए ओंकेश्वर तक देखे थे। उसके बाद डायनासोर, डायनासोर कूनो, कूनो में ही जो है चीतों को लाया गया था। डायनासोर और कूनो, कूनो में चीतों को लाया गया था नामीबिया से, ये मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश में तो देख लीजिए करीब बारह ठो हैं जो कि आपको सुव्यवस्थित तरीके से दिखा दिए गए हैं और इनका क्षेत्रफल भी दिया गया है, कब ये स्था मतलब इनकी स्थापना कब हुई वो भी दिया गया है। उसके बाद देखिए अगला का, क्या कहाँ है, अगला महाराष्ट्र में है। महाराष्ट्र में आपको चंदो चंदोली देखने को मिल जाएगा, गुगामल गुगामल राष्ट्रीय उद्यान, चंदोली राष्ट्रीय उद्यान। उसके बाद देखिए और अगला देखिए संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान, देखिए संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान महाराष्ट्र, तडोबा राष्ट्रीय उद्यान महाराष्ट्र, पेंच राष्ट्रीय उद्यान महाराष्ट्र, पेंच जो कि जवाहरलाल नेहरू राष्ट्रीय उद्यान के नाम से भी जाना जाता है, तो ये भी आप लोग देख लीजिएगा। नवेगांव राष्ट्रीय उद्यान, ये सभी कर महाराष्ट्र में हैं। अब इसके बाद हम देखेंगे कर्नाटक का। कर्नाटक का हम लोग देखेंगे कर्नाटक में कितने लोकेटेड हैं, तो देखिए कर्नाटक में बनेर बनेरघाटा राष्ट्रीय उद्यान, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान जो कि राजीव गांधी के नाम से भी जाना जाता है, कुद्रेमुख राष्ट्रीय उद्यान, उसके बाद अंसी राष्ट्रीय उद्यान, ये पांच जो है आप लोग देखिए कर्नाटक में है। उसके बाद अब हम देखेंगे केरल का। केरल का हम लोग देखेंगे केरल में कितने लोकेटेड हैं। देखिए केरल में पेरियार, पेरियार मैंने कहा था कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उन्नीस सौ बयासी में स्थापित हुआ, तीन सौ पचास वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। उसके बाद अनामुड़ी सोलह, उसके बाद साइलेंट वैली, पन पम्बदुम, उसके बाद एरा एराबिकुलम, मथिकेतन, ये सभी केरल में है। मथिकेतन सोलह राष्ट्रीय उद्यान, एराबिकुलम राष्ट्रीय उद्यान, पम्बदुम सोलह राष्ट्रीय उद्यान, आइस साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान, ये सभी देखिए केरल में लोकेटेड हैं। केरल में ये सभी लोकेटेड हैं, तो ये भी आप लोग देख सकते हैं। अब आगे देखिए तमिलनाडु की बात करते हैं। तमिलनाडु में कितने लोकेटेड हैं? तमिलनाडु में मुदुमलाई, मुदुमलाई राष्ट्रीय उद्यान, मन्नार की खाड़ी राष्ट्रीय उद्यान तमिलनाडु, मुकुर्ती राष्ट्रीय उद्यान तमिलनाडु, इंदिरा गांधी जिसको अन्नामलाई कहते हैं तमिलनाडु, गुरु गुइंडी राष्ट्रीय उद्यान तमिलनाडु। ये तमिलनाडु में आपको पांच तो देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद आगे देखिए उत्तराखंड में। अब देखिए उत्तराखंड में कितने लोकेटेड हैं। उत्तराखंड में, उत्तराखंड में जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड, गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड, उसके बाद गोविंद पशु विहार राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड, फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड। तो ये आपको छः ठो उत्तराखंड में देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आगे देखिए, आगे हम बात करते हैं पश्चिम बंगाल की। पश्चिम बंगाल में देखिए आपको कौन कौन सा देखने को मिल जाएगा। सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान पश्चिम बंगाल, बक्सा राष्ट्रीय उद्यान पश्चिम बंगाल, जल्दापारा राष्ट्रीय उद्यान पश्चिम बंगाल, सिंगाली सिंगालीला राष्ट्रीय उद्यान पश्चिम बंगाल, नाओरा वैली राष्ट्रीय उद्यान पश्चिम बंगाल, उसके बाद गोरुमारा राष्ट्रीय उद्यान पश्चिम बंगाल। ये पश्चिम बंगाल में आपको छः ठो देखने को मिल जाएंगे, उनके स्थापना वर्ष और उनका क्षेत्रफल। तो ये सभी पश्चिम बंगाल में हैं। अब देखिए अगला हमारा है राजस्थान में। राजस्थान में कितने लोकेटेड हैं उनसे है। देखिए राजस्थान में रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान, मुकुंदरा राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान, थार राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान, सरिस्का राजस्थान। उसके बाद देखिए राजस्थान में ये पांच ठो लोकेटेड हैं, राजस्थान में पांच ठो लोकेटेड हैं। अब देखिए अगला है, हम देखेंगे मेघालय में। मेघालय में बालफ करम राष्ट्रीय उद्यान मेघालय, उसके बाद नोकरेक राष्ट्रीय उद्यान मेघालय, बालक बालफकरम राष्ट्रीय उद्यान, नोकरेक राष्ट्रीय उद्यान, ये मेघालय में लोकेटेड है। अब देखिए अगला, अगला अब देखिए असम का, असम का हम लोग देखेंगे असम में कितने लोकेटेड हैं। तो असम में आप लोग जानते होंगे काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो कि काफ़ी फेमस है, मानस काफ़ी फेमस है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम कितना कब स्थापित हुआ? 1974 में। उसके बाद मानस राष्ट्रीय उद्यान असम, ओरंग राष्ट्रीय उद्यान असम, डिब्रू सैखोवा राष्ट्रीय उद्यान असम, नमेरी राष्ट्रीय उद्यान असम, रायमोना राष्ट्रीय उद्यान असम, देहिंग पटकाई राष्ट्रीय उद्यान असम। तो ये सभी आपके सात ठो असम में लोकेटेड हैं। उसके बाद अगला देखिए त्रिपुरा, त्रिपुरा में देखिए क्या है, क्लाउडेड लेपर्ड राष्ट्रीय उद्यान, क्लाउडेड लेपर्ड राष्ट्रीय उद्यान त्रिपुरा, त्रिपुरा में आपको क्लाउडेड लेपर्ड राष्ट्रीय उद्यान देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आंध्र प्रदेश में देखिए, आंध्र प्रदेश में राजीव जी राष्ट्रीय, राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान, पापीकोंडा राष्ट्रीय उद्यान, उसके बाद श्री वेंकटेश्वर राष्ट्रीय उद्यान, ये आंध्र प्रदेश में आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद अब अगला देखिए, अगला हम देखेंगे झारखंड के बारे में। झारखंड में एक आपको देखने को मिल जाएगा बेतला राष्ट्रीय उद्यान झारखंड, बेतला झारखंड। अब देखिए हम देखेंगे गुजरात के, गुजरात के देखेंगे वसंदा, बंसदा, बंसदा राष्ट्रीय उद्यान, समुद्री राष्ट्रीय उद्यान, गिर राष्ट्रीय उद्यान, ब्लैक बक राष्ट्रीय उद्यान, ये आपको झार कहाँ पर देखने को मिल जाएंगे? गुजरात में। कौन? बंस, वंसदा, समुद्री, गिर वन राष्ट्रीय उद्यान, ब्लैक बक राष्ट्रीय उद्यान, ये आपको गुजरात में, गुजरात में देखने को मिल जाएगा। उसके बाद अगला देखिए, अगला हम देखेंगे अरुणाचल प्रदेश का। अरुणाचल प्रदेश का देखिए, अरुणाचल प्रदेश का, अरुणाचल प्रदेश में जैसे आपको देखने को मिल जाएगा नामदफा राष्ट्रीय उद्यान, मौलिंग राष्ट्रीय उद्यान, ये अरुणाचल प्रदेश में देखने को मिल जाएगा। अब अगला रहेगा आपका हरियाणा का। हरियाणा में आप लोग देखें कि, कि एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है जो है सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान, ये हरियाणा में लोकेटेड है उन्नीस सौ नवासी में, और इसका एरिया काफ़ी छोटा है, एक दशमलव चार तीन वर्ग किलोमीटर में है, तो काफ़ी छोटा है इसका एरिया। उसके बाद अगला देखिए, अगला हम देखेंगे उड़ीसा के लिए। उड़ीसा में देखिए कौन कौन से हैं, भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान, उसके बाद सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान, ये उड़ीसा में लोकेटेड है, उड़ीसा में लोकेटेड है भीतरकनिका, उसके बाद सिमलीपाल, और जगन्नाथपुरी भी जो है उड़ीसा में ही है, आप लोग जानते होंगे जगन्नाथपुरी का मंदिर भी उड़ीसा में ही है। उसके बाद देखिए हम लोग मणिपुर का देखेंगे। मणिपुर में सिरोही है, उसके बाद केबुल लामजाओ। देखिए मणिपुर में सिरोही राष्ट्रीय उद्यान है, उसके बाद केबुल लामजाओ काफ़ी फेमस है, काफ़ी फेमस केबुल लामजाओ रहता है। उन्नीस सौ सतहत्तर में इसकी स्थापना हुई, चालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान एकमात्र तैरता हुआ उद्यान है। लोकटक झील, तो ये कीबुल लामजाओ था। अब देखिए अगला, अगला क्या है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के हैं, जैसे south Button, south Button island Andaman Nicobar राष्ट्रीय उद्यान, ये सबसे छोटा, भारत का सबसे छोटा है, जो कि करीब समझ लीजिए तीन सौ स्क्वायर मीटर में, तीन सौ स्क्वायर मीटर में फैला हुआ है, मात्र तीन सौ स्क्वायर मीटर, तीन सौ स्क्वायर मीटर है या उससे भी कम है। तो आप लोग देख सकते हैं इतने में ये फैला हुआ है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में लोकेटेड है। उसके बाद कैंपबेल बे राष्ट्रीय उद्यान अंडमान निकोबार द्वीप समूह। उसके बाद देखिए महात्मा गांधी मरीन राष्ट्रीय उद्यान अंडमान निकोबार, माउंट हैरियट राष्ट्रीय उद्यान अंडमान निकोबार। उसके बाद नॉर्थ बटन आइलैंड अंडमान निकोबार। उसके बाद आगे देखिए, आगे क्या है, मिडिल, देखिए आगे क्या है, middle Button island Andaman Nicobar, Rani Jhansi समुद्री राष्ट्रीय उद्यान अंडमान निकोबार। उसके बाद सै-, सैडल पिक राष्ट्रीय उद्यान अंडमान निकोबार द्वीप समूह, गलातिया राष्ट्रीय उद्यान अंडमान निकोबार द्वीप समूह। तो ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह के थे। इन देखिए कुछ जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में ये राष्ट्रीय उद्यान है, कुछ की साइज जो है काफ़ी छोटी है और कुछ बहुत बड़े हैं। तो सबसे छोटा जो है यहीं अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में ही लोकेटेड है। उसके बाद अगला देखिए, अगला हम देखेंगे नागालैंड में। नागालैंड में एक देखिए एकमात्र नागालैंड में है, नागालैंड में है इंटनकी राष्ट्रीय उद्यान नागालैंड उन्नीस सौ तिरानवे में बना, दो सौ दो वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। उसके बाद गोवा में है भगवान महावीर, हम लोगों ने देखा ही भगवान महावीर मोलेलेम राष्ट्रीय उद्यान गोवा। उसके बाद देखिए मिजोरम, मिजोरम में कौन सा है, मिजोरम में है दो ठो लोकेटेड है। मिजोरम में फांगपुई ब्लू माउंटेन, उसके बाद मुरलेन राष्ट्रीय उद्यान, ये मिजोरम में है। सिक्किम में कंचनजंगा, कंचनजंगा सिक्किम में ये काफ़ी फेमस है, आप लोग जानते होंगे, काफ़ी फेमस सिक्किम का काफ़ी फेमस है कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान सिक्किम, उन्नीस सौ सतहत्तर में बना, सत्रह सौ चौरासी वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, काफ़ी ज़्यादा एरिया है इसका कंचनजंगा। यहीं पर नाथुला दर्रा भी सिक्किम में पाया जाता है, नाथुला दर्रा, नाथुला दर्रा भी सिक्किम में ही पाया जाता है। उसके बाद कंचनजंगा की चोटी भी यहाँ पर ही लोकेटेड है। उसके बाद देखिए अगला बिहार का देख लीजिए, वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान, बिहार का वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान जो कि बिहार में है, वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान बिहार में है। उसके बाद अगला देखिए महावीर हरिणा वनस्थली राष्ट्रीय उद्यान, ये तेलंगाना में है, महावीर वरीना हरिणा वनस्थली राष्ट्रीय उद्यान। उसके बाद मृगवनी राष्ट्रीय उद्यान तेलंगाना, तेलंगाना में ये दो ठो लोकेटेड है। उसके बाद जम्मू कश्मीर में सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर। और देखिए जम्मू कश्मीर में कौन कौन से हैं, सलीम अली के बाद देखिए दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर, किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर, दाचीगाम, किश्तवाड़, सलीम अली, ये जम्मू कश्मीर के थे। उसके बाद हेमिस राष्ट्रीय उद्यान लद्दाख में लोकेटेड है, ये सबसे बड़ा है, इसका एरिया देखिए कितना है और लोकेटेड कब हुआ, उन्नीस सौ इक्यासी में एरिया तीन हज़ार तीन सौ पचास वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। जबकि उसके बाद देखिए हम कहाँ अगला क्या देखेंगे, अगला हिमाचल प्रदेश का है। हिमाचल प्रदेश में सिंबलवारा राष्ट्रीय उद्यान हिमाचल प्रदेश, इंद्र किला खीरगंगा राष्ट्रीय उद्यान इंद्र किला हिमाचल प्रदेश, खीरगंगा हिमाचल प्रदेश, पिन वैली हिमाचल प्रदेश। और देखिए हिमाचल प्रदेश में कौन कौन से लोकेटेड हैं, और ग्रेट हिमालयन राष्ट्रीय उद्यान ये भी हिमाचल प्रदेश में ही आपको देखने को मिल जाएगा, ग्रेट हिमालयन। उसके बाद देखिए उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है जो कि उन्नीस सौ सतहत्तर में बना, चार सौ नब्बे वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। उसके बाद छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ में देखिए, छत्तीसगढ़ में आपको इंद्रावती, गुरु घासीदास, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान ये आपको छत्तीसगढ़ में देखने को मिल जाएगा। उसके बाद अगला देखिए, अगला कुछ देखिए प्रोजेक्ट हैं, जैसे ये वन लाइनर है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपको देखना जरूर चाहिए। देखिए गिर राष्ट्र, गिर परियोजना उन्नीस सौ बहत्तर में इस उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में शुरू की गई। गिर परियोजना उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में शुरू की गई। बाघ परियोजना उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में शुरू की गई। घड़ियाल परियोजना उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में शुरू की गई। कछुआ संरक्षण उन्नीस सौ पचहत्तर में शुरू किया गया। मगर प्रजनन परियोजना उन्नीस सौ पचहत्तर में शुरू की गई। गैंडा परियोजना उन्नीस सौ सत्तासी में शुरू की गई। हिमचीता परियोजना उन्नीस सौ सत्तासी में शुरू की गई। गिद्ध परियोजना दो हज़ार बीस से पच्चीस योजना के अंतर्गत लागू हुआ। उसके बाद हंगुल प्रोजेक्ट उन्नीस सौ सत्तर में शुरू हुआ। हाथी परियोजना उन्नीस सौ बानवे में। ये कुछ परियोजनाएँ हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसे गिर परियोजना, बाघ परियोजना, घड़ियाल परियोजना, कछुआ संरक्षण, मगर प्रजनन, गैंडा परियोजना, हिम चीता परियोजना, गिद्ध परियोजना, हंगुल परियोज प्रोजेक्ट, उसके बाद हाथी परियोजना। तो ये देखिए, इसका आप लोग जो है स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए भारत के टाइगर रिजर्व। अभी तक हम लोग वन्य जीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान देखे हैं, अब हम लोग टाइगर रिजर्व देखेंगे। टाइगर रिजर्व देखिए एक मतलब जिले वाइज, स्टेट वाइज हम लोग देखते चलेंगे, जिससे कि आपको थोड़ी भी दिक्कत ना हो। देखिए टाइगर रिजर्व घोषित वर्ष, उसके बाद राज्य। देखिए Corbett tiger reserve, Rajaji tiger reserve, ये दो उत्तराखंड में है, कार्बेट और राजाजी। उसके बाद राजस्थान का देखिए, राजस्थान में आप लोग देखेंगे राजस्थान में रणथंभौर, सरिस्का, रामगढ़, मुकंदरा, मुकंदरा ये राजस्थान में चार ठो लोकेटेड है। उसके बाद अगला देखिए पलामू झारखंड में है। उसके बाद देखिए अब केरल की बात करते हैं। केरल में देखिए कौन कौन से लोकेटेड हैं। केरल में आपका पेरियार, उसके बाद पेरम्बिकुलम, ये दो केरल में देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद इंद्रावती टाइगर रिजर्व और गुरु घासीदास, ये आपको छत्तीसगढ़ में देखने को मिल जाएंगे। वर्तमान में राज्य सरकार द्वारा इसकी घोषणा लंबित है, गुरु घासीदास की इसकी घोषणा लंबित है। उसके बाद आगे देखिए, आगे और छत्तीसगढ़ के हैं, देखिए जैसे उदंती सीता न, सीता नदी tiger reserve Chhattisgarh, Achanakmar tiger reserve Chhattisgarh. उसके बाद अगला देखिए, अगला हम पश्चिम बंगाल का देखेंगे। पश्चिम बंगाल में दो ठो है, Buxa tiger reserve, Sundarban tiger reserve, ये पश्चिम बंगाल में है। उसके बाद आंध्र प्रदेश में देखेंगे हम, आंध्र प्रदेश में आपको नागार्जुन सागर श्रीशैलम, उसके बाद ये आपको एक मात्र है नागार्जुन सागर श्रीशैलम आंध्र प्रदेश में टाइगर रिजर्व है। उसके बाद देखिए अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश में टाइगर रिजर्व की संख्या तीन है, देख लीजिए आप लोग। नामदफा, कमलांग, उसके बाद पक्के टाइगर रिजर्व, ये तीन अरुणाचल प्रदेश में आपको देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद उत्तर प्रदेश में टाइगर रिजर्व की संख्या चार है। उत्तर प्रदेश में वर्तमान में टाइगर रिजर्व की संख्या चार है। तो देखिए कौन कौन से हैं वो, वो हैं दुधवा राष्ट्रीय, दुधवा टाइगर रिजर्व, उसके बाद Ranipur tiger reserve, Pilibhit tiger reserve, Amangarh tiger reserve, ये उत्तर प्रदेश में लोकेटेड हैं। उसके बाद हम अब तमिलनाडु का देखेंगे। तमिलनाडु का देखिए, तमिलनाडु में कितने लोकेटेड हैं। तमिलनाडु में आपको देखिए चार देखने को मिल जाएंगे। कलाकड़ मुंदन थरई टाइगर रिजर्व, उसके बाद Sathyamangalam tiger reserve, Anamalai tiger reserve, उसके बाद मुदुमलाई टाइगर रिजर्व, ये आपको तमिलनाडु में देखने को मिल जाएंगे। जबकि बिहार में आपको एकमात्र देखने को मिलेगा वाल्मीकि टाइगर रिजर्व बिहार। उसके बाद मध्य प्रदेश में देखिए, मध्य प्रदेश में छः टाइगर रिजर्व थे जिनकी संख्या ये दी गई है, तीन तीन छः। देखिए Indira Priyadarshini Pench tiger reserve, Bandhavgarh tiger reserve, Panna tiger reserve, Sanjay Dubri tiger reserve, Satpura tiger reserve, उसके बाद कान्हा टाइगर रिजर्व, ये आपको मध्य प्रदेश में देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद देखिए अगला महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में आपको देखिए छः ठो महाराष्ट्र में आपको टाइगर रिजर्व देखने को मिलेगा। कौन कौन सा है? Tadoba Andheri, Andhari tiger reserve, Pench tiger reserve, उसके बाद Sahyadri tiger reserve, Navegaon tie, Navegaon Nagzira tiger reserve, Bor tiger reserve, Melghat, ये जो है छः आपको महाराष्ट्र में देखने को मिल जाएगा। उसके बाद अगला हम देखेंगे असम का।
असम में देखिए, असम में कौन कौन से हैं? असम में देखिए है मे असम में कौन कौन सा है? मेलघाट नहीं, मेलघाट तो असम का नहीं, वो महाराष्ट्र का है। नामेरी, उसके बाद काजीरंगा, ओरंग, मानस, ये असम में आपको देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद उड़ीसा में दो ठो लोकेटेड है, सतकोसिया, उसके बाद सिमलीपाल, ये उड़ीसा में है। कर्नाटक में देखिए कौन कौन से हैं, कर्नाटक में है डांडेली या काली टाइगर रिजर्व, उसके बाद नागरहोल टाइगर रिजर्व, ये कर्नाटक में है। उसके बाद आगे देखिए, आगे कर्नाटक में कुछ और हैं, कुछ और टाइगर रिजर्व हैं, वो भी देख लीजिए, जैसे Bhadra tiger reserve Karnataka, Biligiri Ranganath tiger reserve Karnataka, Bandipur tiger reserve Karnataka. उसके बाद तेलंगाना, तेलंगाना में देखिए कौन कौन से हैं, तेलंगाना में दो हैं, एक है Kawal tiger reserve, Amrabad tiger reserve, ये तेलंगाना में है। जबकि Dampa tiger reserve, Dampa Dampa tiger reserve ये मिजोरम में है। उसके बाद एकमात्र धौलपुर करौली टाइगर रिजर्व राजस्थान में है, 2023 में जो है घोषित किया गया। ये टाइगर रिजर्व थे। अब देखिए अगला टॉपिक क्या है हमारा, भारत के प्रमुख रामसर साइट हैं। रामसर साइट आप लोग जानते होंगे, इनको भी जैसे इंग्लिश में भी रामसर साइट से ही बोला जाता है। रामसर स्थल देखिए कुछ इसके बारे में डिफिनीशन भी दिए गए हैं, देखिए दिए गए हैं, हम पढ़ पढ़कर सुनाते हैं आप लोगों को। रामसर स्थल, रामसर अभिसमय के तहत अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमि है। इसे उन्नीस सौ इकहत्तर में यूनेस्को द्वारा पर्यावरण संधि आर्द्र भूमियों पर अभिसयम समय के तौर पर जाना जाता है। इसका नाम ईरान के रामसर शहर के नाम पर रखा गया है। वर्तमान में भारत में रामसर साइटों की कुल संख्या पचहत्तर है। तो आप लोग इसको, इस लाइन को देख लीजिएगा। वर्तमान में भारत में रामसर साइटों की कुल संख्या पचहत्तर है। भारत में तमिलनाडु राज्य में सर्वाधिक रामसर साइट हैं जिनकी संख्या चौदह है, जिसके बाद उत्तर प्रदेश में दस रामसर साइट हैं। भारत की पहली रामसर साइट चिल्का झील है जिसे उन्नीस सौ इक्यासी में दर्जा प्राप्त हुआ। तो देखिए कुछ थ्योरी है। उसके बाद अगला देखिए सुंदरवन वेटलैंड पश्चिम बंगाल, भारत का सबसे बड़ा रामसर स्थल है। सुंदरवन वेटलैंड जो कि पश्चिम बंगाल में है, सबसे बड़ा रामसर स्थल है जो कि चार हज़ार दो सौ तीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। रेणुका वेटलैंड हिमाचल प्रदेश, भारत का सबसे छोटा रामसर स्थल है जिसका क्षेत्र जीरो पॉइंट टू वर्ग किलोमीटर है। उसके बाद पचहत्तरवीं रामसर साइट काजी का, कांजीर कुलम पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु दो हज़ार बाईस में मान्यता प्राप्त हुई। तो देखिए रामसर स्थल दिए गए हैं, तो आप चाहें तो मैं बारी बारी सबको सबका नाम पढ़ देता हूँ। देखिए तमिलनाडु में कितने लोकेटेड हैं, काफ़ी हैं, जैसे कांजीर कुलम पक्षी अभ्यारण्य, उसके बाद पिचवरम मैंग्रोव, पल्लीकरनई मार्स रिजर्व, उसके बाद करिकिली, सूची सुचिंद्रम, चित्रागुड़ी, बेम्बानूर, बेलोड़, उसके बाद बंदा थांगल, उदय मार्तंडपुरम, उसके बाद गल्फ ऑफ मन्नार, ये सभी तमिलनाडु में है, गल्फ ऑफ मन्नार भी। उसके बाद आगे देखिए गल्फ ऑफ मन्नार तक। उसके बाद और कौन सा है, और देखिए कोंथानकुलम, कोंथानकुलम ये भी तमिलनाडु में है। जबकि जम्मू कश्मीर, जम पचहत्तरवां जो सबसे लास्ट का है वो जम्मू कश्मीर में ही है, जिसको सालबुग आर्द्रभूमि संरक्षण रिजर्व, उसके बाद हाईगम आर्द्रभूमि संरक्षण रिजर्व, ये दो जम्मू कश्मीर में है। जबकि महाराष्ट्र में देखिए लोनार झील महाराष्ट्र, थाड़े महाराष्ट्र, ये दो महाराष्ट्र में हैं। उसके बाद अगला देखिए मध्य प्रदेश में देखिए, मध्य प्रदेश में यशवंत सागर मध्य प्रदेश में है। सिरपुर तालाब ये भी इंदौर मध्य प्रदेश में है। साख्य सागर मध्य प्रदेश में है। जबकि उड़ीसा में देखिए, उड़ीसा में अंशुपा झील, हीराकुंड जलाशय, तामपारा झील, सतकोसिया जॉर्ज, ये सभी उड़ीसा में है। कर्नाटक में देखिए, कर्नाटक में रंगन रंगनाथित्तु ये कर्नाटक में है, जबकि नंदा लेक गोवा में है। पाला आर्द्रभूमि मिजोरम में है। अब देखिए, अब उत्तर प्रदेश का हम लोग देखते हैं। उत्तर प्रदेश में बाखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य, हैदरपुर आर्द्रभूमि, सूर सरोवर, ये सभी उत्तर प्रदेश में हैं। जबकि गुजरात में देखिए, गुजरात में खिजाड़िया है, उसके बाद थोल झील है, भिंडावास है, नहीं खिजाड़िया जबकि थोल झील, ये दो गुजरात में है। हरियाणा में भिंडावास, सुल्तानपुर, ये हरियाणा में है। उसके बाद सोकर झील है, ये लद्दाख में है। कावंत कावन कांवरताल जो झील है ये बिहार में है। तो ये सभी थे। उसके बाद आगे देखिए, भारत के प्रमुख जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र बायोस्फीयर रिजर्व ऑफ इंडिया, कुल 18 बायोस्फीयर रिजर्व हैं। तो आप लोग चाहें इसको भी देख सकते हैं। मैंने कहा था कि मैं कुछ भी नहीं छोड़ा जाएगा, सब कुछ एक वीडियो में आपको कंप्लीट, मैं आपको कंप्लीट करवा दूंगा। तो देखिए, कोल्ड डेजर्ट हिमाचल प्रदेश, ये जैव मंडल, ये बायोस्फीयर रिजर्व क्षेत्र हैं। कोल्ड डेजर्ट हिमाचल प्रदेश, नंदा देवी उत्तराखंड, कंचनजंगा सिक्किम, उसके बाद देहांग दे, देबांग अरुणाचल प्रदेश, मानस असम, डिब्रूगढ़ साइखोवा असम, नोकरेक ये डिब्रूगढ़ जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है, सबसे छोटा है। उसके बाद देख लीजिए नोकरेक मेघालय, पन्ना मध्य प्रदेश, पंचमढ़ी मध्य प्रदेश, अचा अचा कमार अमरकंटक मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़, दोनों में है ये कुछ कुछ हिस्सा पड़ता है। उसके बाद कच्छ गुजरात, सिमलीपाल उड़ीसा, सुंदरवन पश्चिम बंगाल, सेसा शेषाचलम आंध्र प्रदेश, अगस्त्य अगस्त्य माला कर्नाटक और तमिलनाडु केरल, ये तीन राज्यों में पड़ता है। उसके बाद नीलगिरी तमिलनाडु और केरल में। ये कुल 18 बायोस्फीयर रिजर्व हैं, इनका आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। उसके बाद आगे देखिए, आगे क्या है, मन्नार की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी तमिलनाडु, ग्रेट निकोबार अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, पहला बायोस्फीयर रिजर्व नीलगिरी, वर्तमान सबसे बड़ा रिजर्व कच्छ गुजरात का है। ये देखिए कुल 18 थे बायोस्फीयर रिजर्व। देखिए जैसे ऊपर हम लोगों ने कितने पढ़े, देखिए देखिए ऊपर कितना था, ऊपर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह, जबकि ये दिया गया है कि वर्तमान में सबसे बड़ा जो है वो नीलगिरी है। वर्तमान में सबसे पहला बायोस्फीयर रिजर्व नीलगिरी है और वर्तमान का सबसे बड़ा कच्छ है। तो ये कुछ बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में था। उसके बाद देखिए आगे क्या है, आगे भारत के प्रमुख पक्षी विहार हैं, बर्ड सेंचुरी। बर्ड सेंचुरी की के बारे में भी थोड़ा आप लोग देख लीजिए, ये लास्ट हमारा टॉपिक हो सकता है वो। तो आंध्र प्रदेश का कोलेरू पक्षी अभ्यारण्य आंध्र प्रदेश, उसके बाद नेलापट्टू पक्षी अभ्यारण्य नेल्लोर आंध्र प्रदेश, उसके बाद मंजीरा पक्षी अभ्यारण्य तेलंगाना, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड पक्षी अभ्यारण्य महाराष्ट्र, नल सरोवर अहमदाबाद गुजरात, सुल्तानपुर पक्षी विहार गुरुग्राम हरियाणा, घटप्रभा पक्षी अभ्यारण्य कर्नाटक, रंगना थिट्टू पक्षी अभ्यारण्य कर्नाटक, नलबाना पक्षी अभ्यारण्य उड़ीसा, हरिके झील पक्षी अभ्यारण्य पंजाब, उसके बाद भरतपुर पक्षी विहार, इसको अब केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान के नाम से भी जाना जाता है, जो कि भरतपुर राजस्थान में लोकेटेड है। अब उसके बाद देखिए अब आता है उत्तर प्रदेश का। उत्तर प्रदेश का जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उत्तर प्रदेश का जो पक्षी अभ्यारण्य है, तो उत्तर प्रदेश में काफ़ी पक्षी अभ्यारण्य हैं। तो देखिए उत्तर प्रदेश में नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य उन्नाव उत्तर प्रदेश, समसपुर पक्षी अभ्यारण्य रायबरेली उत्तर प्रदेश, लाख बहासी पक्षी अभ्यारण्य कन्नौज उत्तर प्रदेश, सांडी पक्षी अभ्यारण्य हरदोई उत्तर प्रदेश, बखीरा पक्षी अभ्यारण्य संत कबीर नगर उत्तर प्रदेश, ओखला पक्षी अभ्यारण्य गौतम बुद्ध नगर, मानस समान समान पक्षी अभ्यारण्य मैनपुरी, पार्वती अर्गा पक्षी बिहार, ये कहाँ पर है? ये पक्षी विहार है, मैंने अभ्यारण्य कहा, वो पक्षी विहार है। तो देखिए देखिए उसके बाद विजय सागर पक्षी विहार हमीरपुर एवं महोबा में है। उसके बाद पटना पक्षी विहार, ये एटा में, यूपी के एटा में है, उत्तर प्रदेश में है, पटना बिहार मत समझ लीजिएगा। उसके बाद सुरहाताल पक्षी विहार, जिसको लोकनायक बलिया पक्षी विहार भी कहा जाता है, ये उत्तर प्रदेश में है। सुर सरोवर पक्षी विहार आगरा उत्तर प्रदेश में है। उसके बाद भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश में है, जिसको बेतीलाल पक्षी विहार भी कहा जाता है। देखिए ये हमारा यहाँ पर सब चीज़ें टॉपिक जो है कंप्लीट होता है। उसके बाद देखिए मैं आप लोगों को बता दूं कि आप लोग ये वीडियो अपलोड है जो कि आपको प्लेलिस्ट में देखने को मिल जाएगी। एक वीडियो मैंने चंद्रयान थ्री पर करवाया था, जो कि जीके के कुछ क्वेश्चन हैं, इसके बाद ये करंट के भी कुछ क्वेश्चन हैं, ये देखिए आने के काफ़ी चांसेज हैं, तो इस वीडियो को आप लोग ज़रूर देखिएगा। ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी, तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। उसके बाद मैं आप लोगों को बता दूं कि इन सभी का पीडीएफ जो है मैं कमेंट में पिन कर दूंगा, इसका पीडीएफ तो देख लीजिए, इसमें कंप्लीट चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी, कुछ भी छूटा नहीं है। उसके बाद अगला वीडियो किस टॉपिक पर बनाऊं ये भी आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।